धनबाद जुले के टुंडी थानाद छेतर के रहने वाले असरफ अंसारी बुध बार को धनबाद SSP आफिस पांचे लूट कांड मामले में असरफ अंसारी अपराध्यों की ग्रफतारी करने की मांग करने लगे असरफ अंसारी ने मीडिया को बताया कि मैं बैंक ओफ इंडिया के ग्राहक सेवा केंद्र कलारी मोर के पास संचालित करता हूँ हमारे साथ 6 मई 2021 को चाकुव पिस्तोल की नौक पर पाच अपराध्यों ने 2,93,000 रुपए एबं बाइक लूट कर फरार हो गए घटना स्थल पर टुंडी डियासपी वा बरबड़ा पुलीस पहुंची थी और अस्वासन दिया था कि जल्द अपराध्यों को गिरफतार कर लिया जाएगा पर आज 13 दिन हो चले हैं टुंडी पुलीस अब तक अपराध्यों को नहीं पकड़ पाई है धनबाध अससपी साहब से मांग करते हैं कि अपराध्यों को जल्द से जल्द गरफतार किया जाए क्या कुछ घटना घटा साथ के साथ घटना घटा था साथ कि मैं बैंक ऑफ इंडिया का एक सेसपी संचालक हूँ मैं छे तारिक को दो बच का तीस मिनट के लगभग में अपना सेसपी बंद करके घर तरब जा रहे थे तो कदिया मोड परता है मेरा तो मोड के पास एक पूल है तो में जा रहा था तो वहां पहले से तीन अपराधी खड़ा थे और पिछे से दो पीछा कर रहे थे जैसे वहां में गाड़ी हलका स्लो जार्पिंग टैप का इसे में स्लो किया रोड में सिरे खड़ा कर दिया और तीन पुस्तल थान और पीछे से दो आया पांच आगे मिलकर और एक चापू के नोख पर मेरा केटियम बाइक था और मेरा बैग में जो कैस था दो लाग किरानगे लेकर भाग दिया घटना अस्ताफर मोक्ते पर डियास्पी सर भी पोचे वे थे टूंदी थाना के और बरवटा थाना के जल्दी हम चोरों को पकड़ लेंगा और परदा फास कर लेंगे लेकिन आगे मुस्तारीफ हो गया लेकिन अभी तक कुछ कर नहीं पाया सर अभी तक कुछ हुआ नहीं सर और वो जो पैसा था सब कस्टमर का था और कस्टमर अभी मांग रहा है उनलों को दिलासा देकर रख अगर कुछ मदद करें कुछ हेल्फ करें तो बहुत महर्वानी होगा मेरे लिए क्या नहीं हो आपका महमद असरफ अनसारी कहा गर हो आपका अगली बात अगली बात कोस्ट केस का थाना ठुंडी ठुंडी ठाना ठुंडी